नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में LLB 3yrsadmission2024 का Final Merit List Release हुआ है। वो Final Merit List हुआ है तो वहाँ पे आपको रैंक कैसे चेक करना है, जिन स्टूडेंट का notconsiderinfinalmeritList में नाम आया है वो स्टूडेंट ने क्या करना चाहिए, वो सब इन डिटेल वीडियो ये वीडियो में आपको देने वाला हूँ। ऑलरेडी आपने Final Merit List चेक किया भी रहेगा, बट उसमें बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट्स था, तो वो एक बार डाउट जो भी है वो डाउट सॉल्व करने का इस वीडियो में इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा। ठीक है, तो पूरा डिटेल वीडियो देखिए जिससे आपको पूरी जानकारी आपको ये वीडियो से मिल जाएगा। ठीक है, जैसे कि हम सीईटी के वेबसाइट पे आए हैं। सीईटी के वेबसाइट पे आने के बाद आपको एडमिशन प्रोसेस 2024-2025 के ऊपर क्लिक करना है। अगर जिन स्टूडेंट ने अगर अभी तक Final Merit List अभी तक दे-, देखी नहीं रहेगी, वो स्टूडेंट ने कैसे चेक करना है वो स्टेप एक्शन बता रहा हूँ। उसके बाद में आपको कहाँ पे क्लिक करना है, LLB 3 Yrs पे क्लिक करना है। उसके बाद में आप देखोगे तो यहाँ पे Final Merit List has been publish option आ चुका है। उसके बाद में आपको दिया है college option form filling has been started, only merit list candidate can fill the option form. मतलब जो स्टूडेंट का Final Merit List में जिनका नाम रहेगा वही स्टूडेंट कॉलेज ऑप्शन फॉर्म मतलब कॉलेज के प्रेफरेंस देने के लिए एलिजिबल रहेंगे। ठीक है, उसके बाद में candidates are advised to give maximum preference to get better chance of college allotment. मतलब बहुत सारे स्टूडेंट का ये क्वेश्चन था कि सर मिनिमम 1 कॉलेज दिया तो चलेगा क्या, या और ज़्यादा कॉलेजेस देने चाहिए क्या। तो आप मिनिमम 1 कॉलेज का प्रेफरेंस आप दे सकते हो और मैक्सिमम आपको जितने भी कॉलेजेस देना है आप वो दे सकते हो। ठीक है, उसके बाद में दिया है कि after giving college preference please check lock and approve option form. मतलब जो भी आपने कॉलेज प्रेफरेंस देने के बाद आपको क्या करना है, आपको वो जो फॉर्म है वो आपको लॉक करना है। हमेशा मैं आपको बोलता हूँ कि जब भी आप कॉलेज के प्रेफरेंस का फॉ-, फॉर्म फिलअप करोगे उसके बाद में जो भी आप चेंजेस भी करोगे उसके बाद आपको फॉर्म लॉक करना है। ठीक है, इस पे लिखा भी है it is compulsory to lock fill the option form. मतलब आपको वो जो लॉक, लॉक है वो आपको ऑप्शन फॉर्म है वो आपको लॉक करना ही है। ठीक है, after locking please check the Fill option form carefully. आपने लॉक करने के बाद उसका जब आप प्रिंट आउट लोगे उसके बाद में आप चेक करो कि आपने जो कॉलेजेस के प्रेफरेंस दिए हैं वन टू थ्री कैसे प्रेफरेंस देना है उसके लिए वीडियो अलग से मैं बना ही लूँगा, उसका आप टेंशन मत लो। स्टेप बाय स्टेप आपको ऑप्शन फॉर्म फिलिंग कैसे करना है उसका सब डिटेल आपको मैं देने ही वाला हूँ। उसके बाद में जो भी आपका कट ऑफ कितना जाएगा कॉलेजेस के लिए उसका भी वीडियो आपको बना के देने वाला हूँ, तो उसका टेंशन मत लो। बस खाली इतना है कि जो भी आप ऑप्शन फॉर्म फिलिंग करने के बाद आपको जो भी आपका फॉर्म है वो आपको लॉक करना है। उसके बाद में यहाँ पे एलिजिबल कौन है, जिनका Final Merit List में नाम है वही कैंडिडेट एलिजिबल है कॉलेज प्रेफरेंस देने के लिए। अभी कौन से कॉलेज स्टूडेंट है वो एक बार आपको बता देता हूँ मैं। जैसे कि राउंड वन का Final Merit List ये स्टूडेंट में जिनका नाम रहेगा। Round one final merit list ex serviceman in इधर जिनका नाम रहेगा। उसके बाद में round one final merit list outside Maharashtra student जो स्टूडेंट रहेंगे उनका नाम रहेगा, वो स्टूडेंट एलिजिबल है कॉलेज ऑप्शन प्रेफरेंस देने के लिए। और जो स्टूडेंट ये है not consider in final merit list, वो स्टूडेंट ने क्या करना है वो आपको अभी इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। ठीक, यहाँ पे अभी मैंने आपको ओपन किया है not consider final merit list, Jin student का नाम आया है वो स्टूडेंट ने क्या करना है उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। क्वालिफिकेशन के रिलेटेड डॉक्यूमेंट का प्रॉब्लम है, एप्लीकेशन फॉर्म इनकम्प्लीट छोड़ा है, उसके बाद में डॉक्यूमेंटेशन में कोई डिस्क्रिपेंसी रहेगा, उसके बाद में बहुत सारे इधर रीज़न है, इसमें से कोई रीज़न और आपका नाम अगर यहाँ पे है, जिन स्टूडेंट का ये लिस्ट में नाम है वो स्टूडेंट डायरेक्टली आप cap round तीन के लिए पार्टिसिपेट अभी करोगे, because आप कॉलेज ऑप्शन फॉर्म अभी आप फिलअप नहीं कर पाओगे। ठीक है, because आपको अल्फ़ाबेटिकल लिस्ट जब पब्लिश हुआ था तब आपको वो टाइम दिया था कि आप आपके जो भी चेंजेस है वो आप चेंजेस करके प्रॉपरली आप अपडेट करो। ठीक है, बट बहुत सारे स्टूडेंट ने अपडेट किया है, उनका Final Merit List में नाम आ, आया रहेगा। और जिन स्टूडेंट ने ये नहीं फिलअप किया है उनका नाम नॉट कंसिडर लिस्ट में आया है। तो ये जो स्टूडेंट है ये अभी डायरेक्ट cap round तीन के लिए पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ठीक है, तो जो भी आपका चेंजेस नेसेसरी रहेगा cap round तीन में आप चेंजेस कर पाओगे। अभी हमने नॉट कंसिडर लिस्ट जिनका नाम था उसके बारे में हमने बात किया। अभी जिनका Final Merit List में नाम आया है उनको कॉलेज के प्रेफरेंस देना अभी चालू करना है। कैसे देना है उसका वीडियो बनाऊंगा मैं, उसके बाद ही आपको Final Merit List का जो भी कॉलेज ऑप्शन फॉर्म है वो आपको देना है। ठीक है, अभी यहाँ पे आपको क्या चेक करना है Final Merit List में एक बार आपको वो बता देता हूँ, जिससे आपको एक इन्फॉर्मेशन मिलेगा। बहुत सारे स्टूडेंट का ये डाउट था कि सर, अ, रैंक वाइज हमारा मेरिट लिस्ट हुआ है तो रैंक कैसे चेक करेंगे। यहाँ पे आपको लिखा है state merit number. State merit number यही आपका रैंक है कि आपका स्टेट वाइज कितना रैंक आया हुआ है वो आपको वहाँ पे चेक करना है। मतलब यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि स्टेट मेरिट नंबर कितना है, तो ये आपको दिया है। और इसके सामने आपको जो नंबर दिए हैं वो नंबर जो रहेंगे वो आपका रैंक नंबर है। मतलब जैसे कि इनका नाम इधर दिया है तो इनका जो आगे का जो नंबर है वो उनका मेरिट नंबर है, मतलब वो उनका रैंक आ चुका है। ठीक है, तो वो उत-, उनका उतना वो रैंक है। और आपको जो भी आपका नंबर आएगा, जो भी आपका, जैसे कि यहाँ पे अगर हम देखेंगे कि, अ, यहाँ पे ये स्टूडेंट का नाम है तो इस पे ऊपर जो भी आपका मेरिट नंबर है, इधर लिखा है स्टेट मेरिट नंबर, तो वो आपका रैंक है। तो रैंक के बारे में जो भी डाउट था वो आपका क्लियर हो चुका है। उसके बाद में यहाँ पे आपको क्या चेक करना है, आपका नाम प्रॉपर है क्या वो चेक करना है, आपका जेंडर है वो चेक करना है प्रॉपरली, डीओबी चेक करना है, कैटेगरी चेंज करना है, मतलब अगर चेक करना है तो कैटेगरी आप चेक करो। उसके बाद में प्रीवियस कैटेगरी कुछ रहेगा और अभी कुछ चेंज किया है वो एक बार देखो, टाइप देखो आप एक बार आपका। उसके बाद में माइनॉरिटी वो चेक करो, नो है तो नो रहेगा। फिजिकल हैंडीकैप का चेक करो, एक्स सर्विसमैन हो क्या आप तो वो आप चेक करो, उधर एलिजिबल है क्या उधर। उसके बाद में बहुत सारे स्टूडेंट का ये डाउट था कि, अ, ये जो सीईटी के जो परसेंटाइल है अंडर ग्रेजुएट एचएससी और एचएससी, ये जो मार्क्स है प्रॉपरली एक बार आप चेक करो कि कितना परसेंटाइल आपका है, वो एक्यूरेट है क्या नहीं। ओके, वो एक बार आप चेक कर लो जिससे आपको इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट था कि एलिजिबल फॉर ओपन, इधर वाई अगर हम देखेंगे तो सब जगह वाई है, मतलब आप ओपन कैटेगरी से, अ, अप्लाई कर सकते हो या फिर एलिजिबल फॉर ओपन तो सबके लिए वाई दिया है, तो इसमें कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है कि सर सबके यहाँ पे दिया है कि वाई दिया है तो इसका कुछ है क्या, तो ऐसा कुछ नहीं है, ये वाई सब जगह सबके यहाँ पे दिया है। सो don't worry, उसका कोई इतना ऑप्शन आपको इतना प्रॉब्लम लेने की, टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। ठीक है, आपका खाली जो आपने बताया मैंने अभी वो आपको खाली चेक करना है। वैसे ही आपको ओ एम एस स्टूडेंट के जो स्टूडेंट है आउटसाइड महाराष्ट्र स्टूडेंट, उन्होंने भी सेम क्राइटेरिया चेक करना है। ओ एम एस का आपका कितना मेरिट नंबर है वो हिसाब से ही आपका कॉलेज अलॉटमेंट होने वाला है। एम एस कैंडिडेट का अलग कट ऑफ जो रहता है देखेंगे तो कट ऑफ अगर हम देखेंगे रैंक वाइज तो अलग रहेगा। उसके बाद में ओ एम एस का अगर इधर देखेंगे तो अलग है। ठीक है, तो इस प्रकार से जो भी आपका मेरिट वाइज जो नंबर रहेगा मेरिट वाइज ओ एम एस और एम एस कैंडिडेट का एज पर उनके जो भी आपका सीट जितना रहेगा वो हिसाब से आपको उसका कॉलेज अलॉटमेंट हो जाएगा। वैसे ही जो एक्स सर्विसमैन रहेंगे, एक्स सर्विसमैन का भी सेम है। तो एक्स सर्विसमैन का अगर हम देखेंगे तो वो ऑलरेडी दिया है इधर, तो वो भी आप उस प्रकार से चेक करोगे, ठीक है। सो बहुत सारे स्टूडेंट का था डाउट कि howtocheckrank, कैसे रैंक चेक करना है, कैसे इंफॉर्मेशन का हमको चेक करना है, उसके बाद में ये हम एलिजिबल है कि नहीं ऑप्शन फॉर्म फिलअप करने के लिए, जिनका not consider in final merit list में नाम आया है उनका भी इंफॉर्मेशन दिया है आपको, ठीक है। उसके बाद में बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट सेक्शन में भी मुझे डाउट आया था, वो भी एक बार आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे नाम था, लिस्टमध्ये नाव नाही आले तर काय करायचं आहे। ऑलरेडी तुमचं लिस्टमध्ये नाव असणारच आहे, ओके। ते चेक करायचं आहे नॉट कन्सिडर लिस्टमध्ये आहे का, तर ते तुम्हाला अगोदरच सांगितलं आहे मी। नॉट कन्सिडर लिस्टमध्ये नाव असेल तर डायरेक्टली तुम्ही cap round 3मध्ये पार्टिसिपेट करू शकता, ठीक आहे। नेक्स्ट आहे can we edit option form for round 2, ठीक है। सो आप क्या आप जो है cap round 2 के लिए एडिट नहीं कर सकते हो। cap round 1 में जो भी आपको कॉलेज के अलॉटमेंट देना है वो प्रॉपरली आपको देना है, ठीक है। वही आपके कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे डायरेक्टली cap round 2 के लिए। और एक क्वेश्चन था की सर लिस्ट पब्लिश झाली आहे, प्लीज टेलिग्रामला पी डी एफ फाईलमध्ये द्या। ही पी डी एफ फाईल मी तुम्हाला आता पाठवणारच आहे। त्यानंतर सर मेरिट लिस्टमध्ये एलिजिबल फॉर ओपन वायचा अर्थ काय आहे? सो, अ, निर्मिती मॅडमने ऑलरेडी आन्सर दिलेले आहे, you are eligible for open. आणि खूप स्टुडंट आहेत जे आपले हेल्प करत असतात स्टुडंटसाठी, सो डेफिनेटली असेच हेल्प करत राहा, ओके। सो याचं वाय जरी असेल you are eligible for open, so सर्वांना तेच आहे, सो तसं प्रॉब्लेम नाही आहे। जर तुम्हाला कॅटेगरीमध्ये जर तुम्हाला पार्टिसिपेट करायचं नसेल तर तुम्ही, अ, ओपनमधून करू शकता, किंवा तुम्ही कॅटेगरीमध्ये अप्लाय केलेला आहात तर तुम्ही ऑब्वियसली कॅटेगरीमध्ये अप्लाय करा, ठीक आहे। सर लिस्ट लागली आहे, एस सी लिस्टमध्ये 8047 नंबर आहे, महा शहाजी लॉ कॉलेज कोल्हापूरला ॲडमिशन मिळेल का? याची प्रॉपरली कॅटेगरी वाईज तुमची कॉलेज वाईज जो काही कट ऑफ आहे एक्सपेक्टेड तो बनवणार आहे मी, जो तुमचे Final Merit List आलेले आहे त्यावरून, ठीक आहे। सो don't वरी, उद्या परवापर्यंत ती लिस्ट तुमच्यापर्यंत येऊन जाईल, जेणेकरून तुम्ही कॉलेजचे प्रेफरन्स चांगल्या पद्धतीने देऊ शकाल, ओके। आणि खूप विद्यार्थ्यांचा हा एक प्रश्न होता, सर खूप स्टुडंटना सेम पर्सेंटाईल आहेत, महाराष्ट्र कॉम्पिटिशन खूप आहे। जर आता आपण बघितलं खूप विद्यार्थ्यांना चांगले पर्सेंटाईल आहेत, ठीक आहे, सेम पर्सेंटाईलमध्ये खूप स्टुडंट असेल तर डेफिनेटली लास्ट टाईम मी बोललेलो तुम्हाला की पर्सेंटेज जर, कारण की आपल्या ज्या LLB 3 ईयर्ससाठी हे जे जर आपण बघितलं तर फोर्टी फिफ्टी टू फिफ्टी फाय थाउजंडपर्यंत स्टुडंट आहेत, ठीक आहे. सो डेफिनेटली थोडं कट ऑफ कमी होऊ शकतं, त्याचं प्रॉब्लेम नाही आहे, बट थोडंसं कॉम्पिटिशन हे जास्त आहेच, ठीक आहे. सो असं खूप विद्यार्थ्यांचे प्रश्न होते, डाऊट होते, तेही डाऊट सॉल्व करण्याचा प्रयत्न केलेला आहे. बहुत सारे स्टूडेंट का और भी कुछ डाउट हो सकता है तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में कमेंट करो और मुझे डेफिनेटली, अ, आप पूछो, इंस्टाग्राम पे भी क्वेश्चन करो। कल तक आपका जो भी इंस्टाग्राम पे क्वेश्चन किया है उसके सबके आंसर कल तक आपको मिल जाएगा और यूट्यूब पे जो भी कमेंट किया रहेंगे वो भी आपके डाउट कल तक शाम तक आपके पूरे डाउट सॉल्व हुए रहेंगे। और जो भी कैटेगरी वाइज जो भी मेरिट लिस्ट है और ऑप्शन फॉर्म कैसे फिलअप करना है उसका पर्टिकुलर वीडियो अपने चैनल पे अवेलेबल होगा कल शाम तक, तो जैसे ही होगा वो आप देख लेना, ठीक है। आगे का जो भी प्रोसेस रहेगा उसके बारे में वीडियो अलग से आपको बनाकर दे दूंगा। Okay, thank you so much.